हाई अब्रिवन वेल्टब टू माई चैनल चली कुछ बनाते हैं तो आज मैं ग्लीटर पेपर से फ्लावर बनानी के लिए आप लोगों को बता रही है यह रहा ग्लीटर पेपर मैंने रेट करण का चूस किया है आप किसी भी करण का चूस कर सकते हैं और साइज आप अपनी मैंने यह इस चैप का एक कैप है उस कैप को रखका बेस बनाया और फिर मैंने कट किया अब इसे पीछे के साइट से फोल्ड करेंगे और इसे यहां से कट करेंगे ओके अब आगे का प्रोसेस यहां से इसे फोल्ड करते है फिर इस पॉइंट को इस पॉइंट में मिलाते है वान और टू यह होगी हमारा यह आगे के साइट और यह रहा हमारा पीछे के साइट इसी तरह आपको मिनिमम सिक्स पेपर को फोल्डिक करके रखना है यह मैंने सभी को सिक्स पीस को फोल्ड करकर रख लिया है अब यहां पे मैंने सुई धागा कर यूज किया आप चाहे तो यह नहीं भी कर सकते है या फिर glue gun भी use कर सकते है दोनों में से कोई भी choose कर सकते है मैं पास glue gun नहीं है तो मैं सुई धगा का use कर लिए बस यहां से बीट से इसी तरह सबी को join करते हुए जाना है यहां पे सभी को मैंने थ्रेट से एक साथ ज्वाइन कर दिया है ज्वाइन करने के बाद यह आपको इस step से दिखाई देगा अब मुझे यहां पे flower का shape लाना पहले यह सभी को एक दूसरे के साथ थोड़ा सा गिस्टेंस देखे खोल देंगे और फ्लावर का shape दे देंगे यह जो मेरा last वाला जो पेटल से यहां से यह सूई धागा से इस पेटल को इस पेटल से जोईन कर देना है दो जोईन करना है जादा जोईन करने की जरुवत नहीं है नीचे से ले जाना है और इस step से इस से जोईन कर देना है मैंने one जोईन किया है एक जोईन का नौर बाकी है यह मेरा second जोईन है यहां से जोईन करने के बाद यह सुई को अंदर साइड ले जाएंगे और यहां से घीश लेंगे और उसके बाद यह जो हमारा thread है इसे कट कर लेंगे और इसे अराम से इस धंग से सेट पहले करेंगे मैंने यहां पर सेट कर लिया है आप अपनी साब से सेट कीजिएगा यह फ्लावर का सेट आ गया अब यह जो बीच का साइड है मैंने यलोग लड़का एक ग्लीटर पेपर लिया है यहां पर सरकील कट करके पेस्ट करना है मैंने फ्रैविक ओल से बीच में पेस्ट कर लिया है यह ग्लीटर पेपर है तो पेस्ट करने में टाइम लगता आपको पांच मिन्न की से होल्ड कर रखता तो होल्ड करने के बाद यह आपका इस डिजैन में फ्लावर रेडी हो जाएगा आप ठेट भी यूज़ कर सकते हैं ग्लूगन भी यूज़ कर सकते हैं तो ये हमारा ग्लीटर पेपर फ्लावर डेडी हो गया है इस तरह से मैंने दो तीन और बना के रखे हुए है ये देखिए लग रहा है ने ब्यूटिफूल इनम शाइनिंग कर रहा है तो आज का वीडियो अगर आपको मेरा पसंद आया है तो प्लीज लाइप एंड शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाई